ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ଆମ ସହିତ ଅଶ୍ୱିନ କୁମାର ଦୁବେ ଅଛନ୍ତି, ଯେଉଁ ଡାଏଲ କରିଛନ୍ତି, ଯେଉଁ ଦାୟର କରାଯାଇଛି ଅନୁଭବଙ୍କ ତରଫରୁ ଯେଉଁ ପିଟିସନଟି, ତାର ଶୁଣାଣି ବର୍ତ୍ତମାନ ସାତ ଅକ୍ଟୋବରରେ ହେବ ବୋଲି ଶୁଣାଯାଉଛି। ତେବେ ଅଧିକ ଆଲୋଚନା କରିବା, ତାଙ୍କର ପ୍ରାରମ୍ଭିକ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ମଧ୍ୟ ନେବା। सर, क्या बोलेंगे, आपका पहला रिएक्शन क्या होगा? आप 16 तारीख को पिटीशन डाले हैं, लेकिन ये जो वर्षा जी की तरफ से एक पिटीशन डाला है, उसका कॉपी या कोई नोटिस आपको अभी तक मिला है और आपका जो डिमांड क्या बेसिस पे आप डाले हैं पिटीशन?
देखिए, वर्षा जी की पिटीशन में अभी हमारे पास कोई कॉपी नहीं आई है। हमने तो अ, समाचार पत्रों के माध्यम से और आपके टीवी चैनल्स के माध्यम से हमें पता चला कि वर्षा जी ने पिटीशन डाली है और उसमें एक कॉमन जो कट कॉपी पेस्ट वाले एलिगेशन होते हैं कि हस्बैंड शराब पीता है, हस्बैंड हस्बैंड मारपीट करता है, वो वाले कट कॉपी पेस्ट वाले जो मैक्सिमम केसेस में इस तरह के फॉल्स केसेस में एलिगेशंस लगाए जाते हैं, वो एलिगेशंस लगाए जाते हैं। परंतु सवाल जो हमने AnubhabMohanty जी की तरफ से जो पिटीशन डाली तीन महीने पहले, जिसको हमने किसी मीडिया चैनल को नहीं शेयर किया, किसी भी अखबार में नहीं शेयर किया, सिर्फ इसलिए शेयर नहीं किया क्योंकि AnubhabMohanty जी के लिए वर्षा जी की डिग्निटी, वर्षा जी की रिस्पेक्ट, वर्षा जी का ऑनर सबसे बड़ा पैरामाउंट था। उन्होंने कोशिश किया कि वर्षा जी के बारे में कोई भी ऐसी बात नहीं आए और ये मामला चुपचाप सेटल हो जाए। उसके पहले भी लगातार वो कोशिश करते रहे कि म्यूचुअल कंसेंट से इस मामले का सेटलमेंट हो जाए, परंतु वर्षा जी की तरफ से कभी ऐसी पहल नहीं हुई। मई में भी, अप्रैल में भी उन्होंने म्यूचुअल कंसेंट से पिटीशन फाइल करने के लिए ईमेल किया, पत्र लिखे, चिट्ठियां लिखी, एसएमएस किया, टेक्स्ट किया, मगर कभी भी वर्षा जी ने उसका जवाब नहीं दिया। आप दूसरी बात ये समझिए कि 2014 में शादी हुई, 2014 से 2020 तक इनके बीच में फिजिकल रिलेशन नहीं बना, मैरिज कंज्यूमेट नहीं हुई, जो सबसे बड़ा ग्राउंड है डाइवोर्स का। दूसरा, लगातार जो फैमिली वैल्यूज होती हैं, फैमिली रिलेशंस में माँ-बाप होते हैं, माँ-बाप की रिस्पेक्ट होती है, परिवार के लोगों के, रिश्तेदारों की रिस्पेक्ट होती है, वो वर्षा जी ने कभी भी नहीं दिया। तीसरी बात ये देखिए कि हम जो अखबारों में पढ़ रहे हैं, बड़ी पेनफुल स्टोरी कि उनके माँ-बाप, माने AnubhabMohanty जी के माँ-बाप के साथ 11 अगस्त को, 15 अगस्त को गोवर्धन पूजा पर वो अपनी पिक्चर शेयर कर रही हैं। वो कह रही हैं हम इनके साथ रह रहे हैं, इनके साथ रह रहे हैं, मेरे माँ पिताजी हैं, इनके साथ सेलिब्रेट कर रहे हैं फेस्टिवल। और ये पता चल रहा है कि एक इंटरव्यू के दौरान पता चला कि वो कह रही हैं 4 जून और 5 जून 2020 को AnubhabMohanty जी के माता-पिता ने उनको गालियां दी, उसी घर में रह करके डोमेस्टिक वायलेंस का एलिगेशन लगा रही हैं। आप समझिए कि the, see the grudge of the society कि किसी को किसी की इमेज को टार्निश करने के लिए किस लेवल तक जाया जा सकता है। परंतु मैं ये कहूंगा कि AnubhabMohanty जी ने जिस महानता का, जिस डिग्निटी का परिचय यहां पर दिया और तीन-तीन महीने तक उस पिटीशन को किसी के सामने शेयर नहीं किया, वो बताया नहीं, ये साबित करता है कि AnubhabMohanty जी ने हमेशा हमेशा से कोशिश की कि फैमिली वैल्यूज बची रहें। अब वर्षा जी का पिटीशन हमारे पास आएगा, हम उसका जवाब देंगे।
ये ये भी ये भी बात भी हो रहा है कि आप जैसे बोले कि वर्षा जी के डिग्निटी की वजह से वो शेयर नहीं किए किसी के साथ, ये भी हो सकता है एक हाई प्रोफाइल लीडर भी है, वो एक लोकसभा का एमपी भी है, उनकी इज्जत खतरे पे नहीं आ जाए, इसीलिए भी उन्हें शेयर।
देखिए, उनकी इज्जत को तो कौन खतरे में लेकर आ गया। पिछले 24 घंटे में देश भर के अखबारों में हिट लिस्ट में यह चला गया। तमाम टीवी चैनल्स ने, तमाम मीडिया वालों ने बिल्कुल एक्यूज करना अभी से अपराधी मानना शुरू कर दिया, बजाय कि उस बात की समझते हुए, डिग्निटी को समझते हुए कि परिवार में सबसे बड़ी वैल्यू होती है, प्राइवेसी भी एक चीज होती है हस्बैंड वाइफ के रिलेशन में, कोई पॉलिटिकल इशू नहीं है।
हम्म, हम्म, हम्म।
ये रिश्तों के बीच में रिश्तों, दो रिश्तों को अलग होने या एक साथ होने की बात है, ये फैमिली वैल्यूज की बात है। तो उसको जिस तरह से पॉलिटिकल कलर दे करके समस्त अखबारों में, टीवी चैनल्स पे, सोशल मीडिया के माध्यम से इमेज को टार्निश किया जा रहा है, वो तो बिना जजमेंट के ही अपराधी घोषित कर दिया।
ये, ये एक बड़ा चक्रांत है, इसे आप बोल सकते हैं।
देखिए, पॉलिटिकल कॉन्स्पिरेसी है ये, कुल, कुल मिलाकर के कुछ प्लान्ड वे में AnubhabMohanty जी की इमेज को टार्निश करने के लिए ये प्लान्ड वे में खबर चलाई जा रही है।
हाँ, तो इसका लीगल प्रोसेस अभी क्या है, आपकी तरफ से क्या पहल होगा? क्योंकि वहाँ पे जो एसडीएम कोर्ट में जो पिटीशन डाले थे उसका हियरिंग काल शायद है, और आपका जो पिटीशन डाले थे वो शायद 7 अक्टूबर को है, तो इसका लीगल प्रोसेस आप कैसे शुरू करेंगे?
देखिए, ना तो उनके केस में अभी नोटिस इशू हुआ है, कोर्ट ने अभी भी उनके केस में, माने BarshaPriyadarshini जी के केस में नोटिस नहीं इशू किया है और हमारे पास किसी भी नोटिस, नोटिस का कॉपी नहीं आया है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो जब हमारे पास आएगा तो हम उसका रिप्लाई देंगे। परंतु डोमेस्टिक वायलेंस का मतलब होता है कि इनको उन, व-, वहां पर कुछ ऐसे इंसिडेंट्स होने चाहिए, वो इंसिडेंट जब तक प्रूफ नहीं होगा, इसमें रिपोर्ट आएगी, जो प्रोटेक्शन कमिश्नर है, जो प्रोटेक्शन बॉडी है, वो रिपोर्ट देगी।
हम्म, हम्म।
रिपोर्ट में जब वो पाएगी किस तरह के इंसिडेंट हुए, तभी कोर्ट उसको कंसीडर कर देगी। फ-, फाइल कर देने से कुछ नहीं होता है। लेकिन जो डाइवोर्स की बात है, ये हिंदू मैरिज एक्ट में सबसे बड़ा ग्राउंड है फिजिकल रिलेशन नहीं बनाना, क्रुएल्टी की बात, तो ये सब इंटेंशनल इंसल्ट, साल भर से साथ में नहीं रहना, ये सब साबित करता है अनुभव को छोड़कर चले जाना किसी भी समय और उनके ऊपर आरोप लगाना शराब पी रहे हैं, ये साबित करता है कि वर्षा जी किसी भी तरह से अनुभव जी के साथ नहीं रहना चाहती।
आ-, आपका जो पिटीशन सर डाले थे उसका नोटिस हुआ है वर्षा जी को, और उसका अभी तक डेट फाइनल हुआ हियरिंग?
देखिए, अभी लॉकडाउन की वजह से, लॉकडाउन की वजह से कोर्ट वर्किंग नहीं थी, तो जो नोटिफिकेशन है Delhi हाई कोर्ट का, उस नोटिफिकेशन के मुताबिक मैटर्स जो है ऑटोमेटिकली एक नियत डेट पर, एक फिक्स डेट पर आगे जा रहे थे। तो हमारी अर्ली हियरिंग की एप्लीकेशन भी उसमें लगेगी और वो निश्चित तौर पर उसमें नोटिस होना ही है।
ଆପଣ ଶୁଣୁଥିଲେ ଅଶ୍ୱିନ କୁମାର ଦୁବେ ପ୍ରଦୀପ୍ତ ଯେଭଳି ଭାବେ ସେ ଡାଟା ସେୟାର କରୁଥିଲେ ଯେ ୟାକୁ ସିଧାସଳଖ ସେ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ଷୋହଳ ଯେତେବେଳେ ଜୁଲାଇରେ ସେ ଦାୟର କରିଥିଲେ, ତେ ବର୍ଷା ବର୍ଷାଙ୍କର ତାଙ୍କର ଯେଉଁ, ଯେଉଁ ଇମେଜ୍ ଅଛି ତା ଅକ୍ଷୁଣ୍ଣ ରଖିବା ପାଇଁ ସେ ମିଡ଼ିଆକୁ ସେୟାର କରିନଥିଲେ ବା ଏହାକୁ ଗୁପ୍ତ ରଖିଥିଲେ। କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେହେତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ମିଡ଼ିଆ ଫ୍ଲାସ୍ ହେଇସାରିଛି, ତେଣୁ ସେ ନେଇ ବର୍ତ୍ତମାନ ସେ ସଫେଇ ଦେଉଛନ୍ତି ଯେ କେଉଁଠି ନା କେଉଁଠି ବର୍ଷାଙ୍କର ଯେଉଁ ଆଲିଗେସନ୍, ଯେଉଁ ପିଟିସନରେ ସେ ମେନସନ୍ କରିଛନ୍ତି ଯେ ଶାରୀରିକ ସମ୍ପର୍କ ନଥିଲା ଏବଂ ଗୋଟିଏ ପଟେ ଘରେ ରହୁଥିଲା ବେଳେ ସେ ଡୋମେଷ୍ଟିକ୍ ଭାୟୋଲେନ୍ସର କଥା ଆଣିଛନ୍ତି, ତେଣୁ ୟାକୁ ନେଇକି ବର୍ତ୍ତମାନ ସେ ଯେଉଁ ପିଟିସନ୍ ଦାୟର କରିଥିଲେ ତା ବର୍ତ୍ତମାନ 7 ଅକ୍ଟୋବରରେ ହିୟରିଂ ହେବ ବୋଲି ଶୁଣାଯାଉଛି। କିନ୍ତୁ ଆସନ୍ତାକାଲି ଯେଉଁ କୁହାଯାଉଛି ଏସ୍ଡିଏମ୍ କୋର୍ଟରେ ଯେଉଁ ବର୍ଷାଙ୍କ ପିଟିସନ୍ ଉପରେ ଶୁଣାଣି ହେବ, ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ତାଙ୍କ ପାଖରେ ନୋଟିସ୍ ପହଞ୍ଚିନି ବା କୌଣସି ଲିଗାଲ ନୋଟିସ୍ ତାଙ୍କୁ ଜାହିର ହେଇନି। ଯେଭଳି ଭାବେ AnubhabMohanty ମଧ୍ୟ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ରଖିଥିଲେ, ସେଇଭଳି ଭାବେ ତାଙ୍କ ଓକିଲ ମଧ୍ୟ ବର୍ତ୍ତମାନ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ରଖିଛନ୍ତି।